फ्रोधबाद के शुकोबाद में एक हैरान करने वाला मामला सामनी आया यहां बस में सफर कर रही एक अमेरिकन युवती और उत्रप्रदेश में टावा के रहने वाली युवक को पुलिस ने संध्य के आधार पर हिरासत में लिया पुछताश की गई तो दोनों निर्दोश पाए गए लेकिन उनके साथ घूमने की कानी ऐसी निकली कि मामला वारल हो गया दरसल लड्की मूल रूप से अमेरिका की रहने वाली है पबजी खिलते हुए उसकी दोस्ती छंडीगर्ड में रहने वाली एक युवक से हुई अमेरिका से चल कर वो चंडीगर्ड पहुँच गई तीन महीने उसके साथ रही थी पबजी खेलते हुए ही उसकी दोस्ती टावन इवासी युवक हिमानशु यादब के साथ हो गई और भी उसके साथ चली गई हीमानशु उस लड़की के साथ बस में सफर कर रहा था इसी दुरान किसी आत्री को शक हो गया और उसने पुलिस को सूचित कर दिया इसके बाद पुलिस दोनों को इहरासत में लेकर थाने पहुँची बेराल काफी देर तक पुछताज के बाद जब कोई मामरा नहीं बना तो पुलिस ने लड़की को तो छोड़ दिया लेकिन उसका दोस्त हिमानशु यादब अभी भी हवारात में बैटा है हमानशु के परजणों के ना आने की वज़े से उसे लौक अप में ही रखा गया है कोद्धाल अनिल कुमार सिंग के मताबिक हमानशु के परजणों के आने कीबाद उसे सबुर्द कर दिया जाएगा इसी को लेकर देखी हमारे समरता सौरव उपाद्याई की ग्राउंड डिपूर्ट इसी को लेकर आए और भारत के युवा आए और उनसे संपरक में आकर भारत देश में आ गई अब पबजी खेलते खेलते दोस्ती हुई दोस्ती जब परवान चली तो वो अमेरिका से चंडीगळ आ गई और चंडीगर पे तीन महीने एक शक्ष के साथ रही उसके बाद पबजी खेलते ही खेलते उसकी दोस्ती इतावा निवासी एक शक्ष से और हो गई जिसके बाद वो इतावा आ गई और इतावा से कई दिन रहने के बाद रोडवेज की जो बस है उससे वो शक्ष और जो अमे जा रही थी किसी यात्री को शक हुआ कि अमेर्की लड़की और हिंदुस्तान का लड़का उसने इस पूरे मामले की शिकायद जो है वो पुलिस को कर दी पुलिस ने रोडवेज बस से उसे लड़की और लड़के दौनों को उतार लिया जिसके बाद घंटों जाच परताल की दौनों को घंटों थाने में बिठाया गया जिसके बाद निर्दोष पाई जाने पर क्योंकि टूरिस्ट बीजा पर लड़की जो है अमेरिका से भारत आई थी और चंडीगर में रहने के बाद तीन बही ने चंडीगर एक फ्लेट पर रही उसके बाद हिमानशु यादव नाम का शक्ष जो उसके संपर्क में आ गया उसके साथ जो है चली आई इटावा इटावा कई दिन रहने के बाद उसके साथ वापस दिल्ली जा रही थी इस दोरान जो रोड़ वेज की बस थी वो शिकावाद होती हुई इनकुजर रही थी शिकावाद में उसको पुलिस को लड़की दोनों को उतार लिया जाज परताल में कुछ भी ना मिलने पर लड़के को भी छोड़ दिया गया कई घंटे रातवर थाने में बिठाने के बाद और लड़की को महला कॉस्टेबल के साथ दिल्ली बेजा गया है पूरा मामला इसलिए चर्चाओं में आ गया कि अमेरिका से यहां जो है दोस्ती हो जाने पर दोस्ती परवान चड़ जाने पर पबजी खेलते खेलते जिस तरह युवती यहां आ गई पूरे में चर्चा का विश्य बना हुआ है वीडियो डिनेरिस्ट अर्चित के साथ सौरव उपादिया इंडिया नियोच फ्लवाद